दोस्तों reliance power की बात करें, यहाँ पे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है। reliance power की सब्सिडीज कंपनी विदर्भ पावर के लिए यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जल्द ही इसका सेटलमेंट होने जा रहा है, इसी को लेकर कुछ बड़ी अपडेट है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। वैसे अगर आप देखें तो reliance power में कुछ गिरावट का माहौल बना और इसके पीछे वजह है निफ्टी एनर्जी में गिरावट। reliance power जो अपने कारोबार को पटरी पर लाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि इस समय अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप के पास कोई कंपनी बची नहीं है, सारी कंपनियां इस समय देखें तो नीलाम हो रही है एक के बाद एक। ऐसे में सिर्फ उनके पास रिलायंस इंफ्रा और reliance power ही बची है जिसको वो लेके आगे बढ़ सकते हैं। तो क्या इस समय हमें reliance power में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? जिस तरह से वर्दे पार्टनर का सपोर्ट मिल रहा है, क्या वाकई में reliance power आने वाले समय एक अच्छा रिटर्न हमें दे सकता है? क्या ये आने वाले समय मल्टीबैगर हो सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ alok industries, जिसने ज़बरदस्त रिटर्न दिया था जब इसका अधिग्रहण किया था रिलायंस industries ने, उसके बाद स्टॉक लगातार दौड़ा, लेकिन उसके बाद में जो गिरावट का माहौल बना तो लोगों को इसने बहुत ज़्यादा रुलाया और अब स्टॉक में फिर से तेज़ी का दौर शुरू हो गया है। ज़बरदस्त स्टॉक दौड़ रहा है, तो क्या ये वाकई में तेज़ी आगे चलने वाली है या फिर एक बड़ा ट्रैप है? तो एक तरह से शेयर होल्डर के सावधान होने का ये समय है। क्यों रिलायंस के इस अधिग्रहण के बावजूद भी इस स्टॉक के अंदर तेज़ी नहीं बन पा रही और ये स्टॉक क्या आने वाले समय एक अच्छा रिटर्न दे सकता है या फिर इसमें से निकलने का वक्त आ चुका है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। कंपनी के फंडामेंटल चेक करेंगे, उनके रिजल्ट को देखेंगे। तो क्या हमें इस समय alok industries में बने रहना चाहिए या फिर यहाँ से निकल जाना चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बाज़ार की बात करें तो आज बी एस ई सेंसेक्स इस समय दो बजे के आसपास 63,528 के आसपास आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जहां पे point zero zero nine two percent की तेजी है। यानी ये कह सकते हैं कि बिल्कुल फ्लैट ट्रेड कर रहा है इस समय बाजार, यानी अपनी डायरेक्शन को तलाश रहा है। और इसके पीछे वजह है बाजार में तेजी का एक दौर दौर बनना, ऑल टाइम हाई पे बाजार चला गया, इसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग हावी हो रही है यहाँ पे और इस वजह से हो सकता है कि दबाव देखने को मिले। वैसे निफ्टी एनर्जी में काफ़ी बड़ा दबाव है, 24,675 के स्तर पर देखें तो पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट की गिरावट है और इसका असर reliance power में देखने को मिल रहा है। देख सकते हो स्टॉक की शुरुआत 15.10 पर हुई, यानी शुरुआत पॉजिटिव हुई और 15.20 का लो भी बना, सॉरी हाई भी बना, यानी स्टॉक कुछ समय के लिए आपको ऊपर ज़्यादा वो दिखाई देगा। लेकिन फिर जैसे ही प्रॉफिट बुकिंग शुरू हुई 14.50 का इसने लो बनाया और अभी इस समय 14.85 के आसपास है, 1% की गिरावट है। तो खबर काफ़ी अच्छी है, उसके बावजूद भी गिरावट इसलिए हो रही है क्योंकि स्टॉक एक तरफा दौड़ा और बाजार में दबाव का असर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन आप देख सकते हो कि पिछले एक महीने के हिसाब से अभी समय 29% का ज़बरदस्त रिटर्न देखने को मिला है। साढ़े ग्यारह के आसपास स्टॉक था, इस समय देख सकते हो कि 15 के आसपास है, तो काफ़ी अच्छा इसने रिटर्न दिया है। और नौ रुपये से स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया था, लगभग 17 तक जाके आया, ऊपर के लेवल से अब फिर से प्रॉफिट बुकिंग शुरू हुई है।
पिछले पाँच दिन में ही देखते तो स्टॉक में फोर्टीन परसेंट की गिरावट हो चुकी है। तो ये प्योरली प्रॉफिट बुकिंग का मामला है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि reliance power की सब्सिडी कंपनी विदर्भ industries के लिए अब पूरा का पूरा जो इसका वन टाइम सेटलमेंट के लिए तैयारी शुरू हो चुकी है और एस बी आई कैप को अपॉइंट किया है इसके इनवाइट बिड करने के लिए। तो आप देख सकते हो कि reliance power के जिसके ऊपर आप देखें तो करीब जो आउटस्टैंडिंग है टू थाउजेंड करोड़ का, अब इसका वन टाइम सेटलमेंट करने की तैयारी शुरू हो चुकी है। तो विदर्भ industries पावर के बुधवार को डिसाइड किया है जो डेट है उसको सेल करने के लिए ऑक्शन किया जाएगा। और यहाँ पे इसमें देख सकते हो कि ये जो कंपनी है अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की कंपनी reliance power की सब्सिडीज कंपनी है और इसकी जो बिड है ये सितंबर के अंत तक लाने की संभावना बन रही है। तो फिलहाल कंपनी के सामने जो है तीन ऑफर है लेंडर्स के लिए, जिसमें reliance power ने एक ऑफर दिया हुआ है। इसके अलावा दो सेपरेट ऑफर है जिसमें C F M asset reconstruction company की तरफ से है और दूसरा आप देख सकते हो कि सरकारी कंपनी है जिसमें national asset reconstruction company N A R C L, इन्होंने भी यहाँ पे ऑफर दिया हुआ है। तो तीनों ऑफर में देखिए तो reliance power का ऑफर सबसे हाईएस्ट है जो one thousand two hundred sixty crore rupees का है और टेन परसेंट अपफ्रंट दिया जाएगा, नहीं एक सौ छब्बीस करोड़ रुपये है जो पहले ही अपफ्रंट देंगी कंपनी, और बाकी की जो बैलेंस अमाउंट है वो सेवेंटी फाइव डेज़ में कंप्लीट कर ली जाएगी। तो यहाँ पे जो खबर निकल के आ रही है कि जो reliance power का जो ऑफर है इसके पीछे वर्दे पार्टनर्स का सहयोग है और वो वर्दे पार्टनर्स ने इसमें एक बड़ा योगदान दिया है। वर्दे पार्टनर्स से देखें तो reliance power में फिफ्टीन परसेंट की इक्विटी भी लिया, उन्होंने नौ सौ तीस करोड़ रुपये का वहाँ पे निवेश किया है, तो काफ़ी अच्छा सहयोग मिल रहा है। अब C F M A R C की बात करें तो इन्होंने बारह सौ बीस करोड़ ऑफर किया है और पाँच परसेंट ये अपफ्रंट देंगे और बाकी का नाइन्टी डेज़ के बाद देंगे। तो इस ऑफर से अच्छा reliance power का ऑफर है, ये क्लियरली समझ में आ रहा है। इसके अलावा जो सरकारी जो कंपनी है एन ए आर सी एल, उन्होंने one thousand one hundred twenty rupees का ऑफर किया है और यहाँ पे अप फ्रंट में उन्होंने फिफ्टीन परसेंट देने की बात की है। लेकिन जो बाकी की रकम है उसकी यहाँ पे देख सिक्योरिटी रिसिप्ट दी जाएगी और आने वाले पाँच साल में उसको कंप्लीट किया जाएगा। तो ये देख सकते हो तीनों ऑफर में से सबसे शानदार ऑफर reliance power का ही है और हो सकता है कि ये मौका reliance power को भी मिले और वो इस कंपनी का अपनी ही कंपनी सब्सिडीज़ का जो डेट है उसको एक तरह से देखें तो उस सेटलमेंट से क्लियर करके उसको बाहर निकल सकते अपने लेंडर को पेमेंट चुका के। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये अगर ये ऑक्शन होगी तो इसमें जो सबसे हाईएस्ट बिडर के रूप में reliance power है उसी को मौका मिलेगा। तो फिलहाल जो कंपनियों का कर्ज है उसमें देख सकते हो State Bank of India, Axis Bank, Bank of Baroda, Punjab National Bank, Canara Bank और बैंक ऑफ महाराष्ट्र और विदर्भ, ये इन कंपनी है विदर्भ industries के। और इसने देख सकते हो कि एस बी आई कैप को अपॉइंट किया है इसके एडवाइजर और जो डेट सेल करने के लिए। फिलहाल लेंडर्स के टोटल जो एक्सपोजर की बात करें तो two thousand nine hundred eighty seven crore के आसपास का है। तो कुल मिला के देखो reliance power के लिए काफ़ी अच्छा मौका है, वो इस कंपनी को पूरी तरह से डेट फ्री करने की संभावना तलाश रहे हैं और अपने कारोबार को वो आगे बढ़ा सकते हैं। आने वाले समय उसके लिए एक संभावना पॉजिटिव हो सकती है। अब यहाँ पे अगर हम कंपनी की परफॉर्मेंस देखें तो रिवेन्यू मार्च 2022 में जहाँ पे 1846 करोड़ रुपीस के आसपास था, जो मार्च 2023 में थोड़ा सा कम हुआ, 1730 करोड़ रुपीस का रिवेन्यू था। लेकिन कंपनी भारी लॉस से प्रॉफिट में आई, ये भी हमें ध्यान रखना चाहिए। मार्च 2022 में जहाँ पे 658 करोड़ रुपीस का लॉस था, इस बार मार्च में three hundred रुपीज़ का ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ है और इसीलिए कह सकते हैं कि reliance power में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। यह स्टॉक आने वाले समय एक अच्छा रिटर्न हमें दे सकता है। चलते हैं alok industries की तरफ। 18.75 पर स्टॉक है जहाँ पे 4.75% की ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। स्टॉक लगातार दौड़ रहा है और आपको पता होगा 21 फरवरी 2023 को मात्र टेन रुपीज़ के आसपास था। उस हिसाब से देखें तो प्राइस लगभग डबल हुई है। स्टॉक काफ़ी ज़बरदस्त दौड़ा भी है और पिछले एक महीने में स्टॉक ने 45% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, यानी तेज़ी का वातावरण बना हुआ है। लेकिन ये एक तरह से इसको ट्रैप भी समझ सकते हैं क्योंकि रिस्क बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। अब alok industries की बात करें तो ये कंपनी आपको पता होगा बैंकक्रप्ट हो चुकी थी और उसके बाद में ये नीलाम हुई, उसके बाद में reliance industries ने इसमें इसका अधिग्रहण किया। अब कंपनी ये गुजरात बेस्ड कंपनी है, आप देख सकते हो टेक्सटाइल का बिजनेस करती है। कंपनी के दूसरे और स्पिनिंग डिवीजन है, पॉलिस्टर डिवीजन है, होम टेक्सटाइल का डिवीजन है और अपैरल का बिजनेस भी है कंपनी का। तो बिजनेस तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन टेक्सटाइल सेक्टर बहुत ज़्यादा दबाव में, उसका असर देखने को मिल रहा है। अगर आप देखें इसके फंडामेंटल तो मार्केट के अब nine thousand three hundred forty rupees का है, करंट प्राइस मात्र एटीन पॉइंट एट जीरो है, लो टेन रुपीज़ का और हाई ट्वेंटी टू का है। अब आप देख सकते हो बुक वैल्यू इसकी minus thirty eight point one zero है, इसका R O C minus six point four eight percent है, फेस वैल्यू वन रुपीज़। देख सकते हो फंडामेंटल काफ़ी वीक दिख रहे हैं। रिवेन्यू देखे तो मार्च 2022 में जहाँ पे 2011 को के आसपास था, जो लगातार गिरते हुए मार्च 2023 में one thousand five hundred sixty two crore rupees तक आ गया। तो रिवेन्यू में गिरावट हुई है। एक आंकड़ा है जो बहुत ज़्यादा निराशाजनक है और वो है इसका प्रॉफिट। लगातार कंपनी लॉस में और लॉस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, हर क्वार्टर में भारी लॉस हो रहा है। मार्च 2022 में जहाँ पे 26.76 करोड़ रुपीज़ का लॉस था, जो जून में बढ़ के 140 रुपीज़ तक पहुंच गया। सितंबर में ये लॉस बढ़ के 192 रुपीज़ तक पहुंच गया और दिसंबर में 250 रुपीज़ का भारी लॉस और मार्च 2023 में ये 298 रुपीज़ का लॉस। तो जहाँ पे पिछले मार्च में मात्र 26 रुपीज़ का लॉस था, वो 300 करोड़ तक पहुँच गया है और लगातार बढ़ रहा है। और इसी वजह से इसमें हमें बहुत ज़्यादा रिस्क दिखाई दे रही है। इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना यानी बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है क्योंकि कंपनी का लॉस लगातार बढ़ रहा है, हर क्वार्टर में बढ़ रहा है। तो ऐसे में इस समय जो तेज़ी बन रही है वो ट्रैप भी हो सकती है। आप देख सकते हो इसका सेल्स लगातार गिरते हुए काफ़ी ज़्यादा गिरा। पिछले पाँच साल के हिसाब से सेल्स फाइव परसेंट पॉजिटिव था, थ्री ईयर के हिसाब से ट्वेंटी एट परसेंट पॉजिटिव था, लेकिन इस T T M minus five percent है, तो सेल्स गिर चुका है। अब प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो फाइव ईयर के हिसाब से फोर्टीन परसेंट है, थ्री ईयर के हिसाब से माइनस सेवन परसेंट और T T M minus three hundred twenty percent है। तो सेल्स और प्रॉफिट दोनों में ही भारी गिरावट है, यानी बिजनेस एक तरह से देखें तो पूरी तरह से पटरी से उतर चुका है। एक अच्छी बात यहाँ पे है वो है इसकी लायबिलिटी जो कम हुई है। मार्च 2022 में जहाँ पे eight thousand two hundred twenty rupees के आसपास थी, जो मार्च 2023 में घट के seven thousand four hundred sixty one rupees के आसपास ही है। तो यहाँ पे थोड़ी सी शांति मिली है कंपनी के लिए। इसके अलावा कंपनी का नेट कैश फ्लो जो निगेटिव था वो पॉजिटिव हुआ है। मार्च 2022 में जहाँ पे one hundred seventy seven rupees negative था, इस समय वन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ पॉजिटिव है। तो थोड़ा कंपनी के पास कैश भी इस समय दिखाई दे रहा है। और एक अच्छी बात है कि प्रमोटर की होल्डिंग जो रिलायंस की 75 परसेंट की होल्डिंग है, जो बहुत अच्छी बात है, एक तरह से इसको मजबूती हम समझ सकते हैं। एफआई का भी अच्छा खासा निवेश और निवेश थोड़ा सा बड़ा भी है, 2.02 परसेंट की होल्डिंग थी दिसंबर में, जो 2.07 परसेंट हुई है। डीआई की होल्डिंग घटी है, पॉइंट फोर थ्री परसेंट थी, जो इस समय पॉइंट थ्री फाइव परसेंट हुई है। और जनरल पब्लिक के पास twenty two point five सेवन परसेंट के शेयर है। तो कुछ पॉजिटिव बातें तो जरूर है, लेकिन जिस तरह से रिजल्ट बहुत ही ख़राब आ रहा है उस हिसाब से एक बार इसमें आप प्रॉफिट बुक कर लेनी चाहिए। अगर आपने निचले लेवल से खरीदारी की है, स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़ चुका है, हो सकता है कि इसमें गिरावट शुरू हो, लेकिन जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर वो थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्योंकि रिलायंस का इसको सहयोग मिला हुआ है और इस समय टेक्सटाइल सेक्टर दबाव में आने वाले समय कुछ संभावना पॉजिटिव जरूर होगी, तो स्टॉक कमाल कर सकता है। लेकिन इस समय तो स्टॉक बहुत ज़्यादा कमज़ोर लग रहा है, तेज़ी बनी हुई है जरूर है, लेकिन कभी भी इसमें गिरावट का माहौल बन सकता है, तो एक बार आप इसमें से अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.